हेलो एवरीवन, आज मैं बनाने वाली हूँ एक ऐसी रेसिपी जो अक्सर त्योहारों में बनाई जाती है। बहुत ही डिलीशियस, बहुत ही टेस्टी होता है। मेरा फेवरेट है, मैं इसे अक्सर बनाती रहती हूँ। इस होली आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस बनती है। तो चलिए बनाते हैं। इसे बनाने के लिए एक पैन लिया है मैंने और उसमें लिया एक लीटर फुल फैट दूध। आपको यहाँ पे ध्यान रखना है, दूध आप फुल फैट दूध लेंगे तो उससे काफ़ी अच्छा और थिक बनता है, तो इसलिए आप फुल फैट दूध का ही इस्तेमाल करें। तो यहाँ पे जब तक दूध बॉईल हो रहा है, इसे उबलने देते हैं, गर्म होने देते हैं, तब तक साइड बाय साइड यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक सीताफल लेंगे और उसका पल्प निकाल कर अलग कर लेंगे। तो यहाँ पे एक छन्नी लिया है, उसमें डालकर इस तरह से जो सीताफल के सीड है उसे पल्प से अलग कर लेंगे और हमारा सीताफल का पल्प बनकर रेडी है। तो फिर यहाँ पे दूध को देख लेते हैं, दूध जो है अच्छे से उबल रहा है। अब इसमें डाल देंगे कुछ केसर के धागे, जिससे बहुत ही अच्छा कलर और फ्लेवर आता है। साथ ही यहाँ इलायची पाउडर भी डालेंगे आधा छोटा चम्मच, और उसके बाद इसे अच्छे से पका लेंगे। तो यहाँ पे दूध जो उसमें अच्छे से कलर आ गया है और उसके बाद यहाँ पे चीनी ऐड करेंगे। यहाँ पे मैंने चीनी हाफ कप लिया है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो जो हमारा Basundi है वो पककर रेडी हो चुका है। ये काफ़ी थिक हो गया है, बहुत ज़्यादा इसे नहीं पकाते हैं, बस इसे आधा कर देंगे और दूध जो है उसकी जो कंसिस्टेंसी है वो थोड़ी सी थिक हो जानी चाहिए। तो अभी ये ठंडा होगा तो थोड़ा और थिक हो जाएगा। तो बस इसी स्टेज पे हमें इसे उतार देना है और थोड़ी देर इसे ठंडा होना दे होने देना है। और उसके बाद इसमें ऐड कर देंगे जो पल्प हमने निकाला था सीताफल का, और उसके बाद कुछ dry fruits चॉप करके डालेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गार्निश करेंगे चॉप किए हुए ड्राई फ्रूट से और कुछ रोज पेटल से। बहुत ही डिलीशियस, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही दिखने में भी अट्रैक्टिव लगता है। जब इसके ऊपर रोज पेटल डालते हैं ना तो दिखने में बहुत ही लाजवाब लगता है। तो इस तरह से इसे आप इस होली ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और इसे मैंने सर्व किया है, छोटे-छोटे से मिट्टी के पॉट हैं उसमें डालकर उसके ऊपर थोड़े से ड्राई फ्रूट्स डालेंगे और उसके पास रोज पेटल डालकर इसे फ्रिज में रख देंगे। और जब ये पूरी तरह से एकदम चिल्ड और ठंडा हो जाए इसके बाद ही इसे सर्व करते हैं, क्योंकि ये चिल्ड और ठंडा ही अच्छा लगता है। तो आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना, लाइक शेयर करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलते हैं नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।